नमस्ते जी सभी को, कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। और आज हम बनाने वाले हैं ये टेस्टी सा अचार जो सर्दियों में ही मिलती है। ये मिर्ची लाल वाली, बड़े वाली, तो इनका भरवा अचार बनाएंगे। और सर्दियों में ये अचार इतना टेस्टी लगता है ना, साग के साथ, पराठों के साथ, वाह वाह क्या कहने, मुझे पर्सनल बहुत पसंद है। तो चलिए बना लेते हैं। तो ये 300 ग्राम मिर्च हैं जो मैंने धो के धूप में सुखा दी है एक दिन के लिए। 3-4 घंटे की धूप भी बहुत है। अब मैं इनको उतार के ले आई हूँ। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इनकी क्लीनिंग करेंगे। क्लीनिंग से मतलब धो तो मैंने पहले ही ली थी, अब हम इनके सारे डंठल हटा लेंगे। और जो डंठल नहीं हटते हैं उन्हें आप चाकू की मदद से इस तरह काट सकते हैं, क्योंकि सूखने के बाद थोड़े टाइट हो जाते हैं डंठले, और सुखाना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद हम इनमें सब में एक साइड कट लगा लेंगे इस तरह, क्योंकि हमें इनमें अंदर मसाला फिल करना है। तो आप इस तरह कट लगा लीजिए इनमें। और बड़े, ज़्यादा बड़े साइज़ की मत लीजिए, छोटे-छोटे साइज़ की लीजिए। तो उससे क्या होता है कि एक मिर्च जैसे निकालते हैं तो वो आराम से खा सकता है एक पर आदमी, क्योंकि ज़्यादा बड़ी लेंगे तो फिर वो खाई नहीं जाती है, फिर वो वेस्ट हो जाती है। तो इसलिए अब मैं सब में कट लग गया, तो मैंने सब में कट लगा लिया। अब हम करते हैं मसाले की तैयारी। तो मिर्च को रख देंगे एक साइड और हम एक डब्बा ले लेंगे। मैंने ये डब्बा लिया है, इसमें मैंने डाला है धनिया, पीस के मैंने दरदरा पीस लिया है, ये भून के पीस के रख लिया था पहले ही। हम अचा-, अचार में डालने के लिए हल्का सा भून लेते हैं तो मसालों का नमी निकल जाती है। 5 चम्मच धनिया लिया है और 4 चम्मच मैं ले रही हूँ इसमें सौंफ। सौंफ भी मैंने दरदरी पीस ली है। और लाल मिर्च में हम डालेंगे पीली सरसों। इसमें आप अगर चाहते हैं तो काली सरसों भी डाल सकते हैं, राई भी है, जो आपको अच्छा लगे। मैं पीली सरसों से बनाती हूँ तो मैंने 4 चम्मच दरदरी पीस के पीली सरसों ली है इसमें। और इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी 1.5 चम्मच हल्दी, और इसमें मैं डालूँगी 2.5 चम्मच नमक, क्योंकि आप नमक सादा भी ले सकते हैं, काला भी ले सकते हैं, जैसा आपका मन करे। मैंने सिंपल नमक जो खाने में डालते हैं वही लिया है, टाटा वाला, तो वो मैंने 2.5 चम्मच इसमें डाल दिया है। 300 ग्राम के लगभग मेरी मिर्च है। और मैंने सरसों का तेल गरम कर लिया था और ये क-, थोड़ा ज़्यादा ही गर्म हो गया है, धुएँ उठ रहे हैं, आप देख सकते हैं। अब इसमें मैं डाल दूँगी 1 चम्मच हींग। तो हींग अच्छे से भुन जाएगा और थोड़ा सा ठंडा करके भी डाल सकते हैं, नहीं तो आप गरम-गरम भी डाल सकते हैं। मुझसे गलती होगी, मैंने प्लास्टिक का बर्तन ले लिया, तो जब मैं इसमें ये डाल रही थी ना तो मुझे लग रहा था कि कहीं बर्तन चिपक ना जाए, तो इसलिए मैंने थोड़ा-थोड़ा करके डाला है। ऐसे ही आप थोड़ा-थोड़ा करके डाल के मिलाइए, तो इससे जो हल्दी में और नमक में अगर थोड़ी सी नमी होगी तो वो भी निकल जाती है। तो हमारा अचार ख़राब होने का बिल्कुल भी डर नहीं रहता है। और ये अचार ख़राब नहीं होता है, मतलब मेरा तो कभी नहीं हुआ आज तक जब मैं, मैं बनाती हूँ। और मतलब ध्यान रखना चाहिए कि गिल्ले हाथ ना हो आपके, तो इस तरह थोड़ा ड्राई सा ही रखते हैं हम इस मसाले को, ज़्यादा वो नहीं करते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा तेल पहले ही भर देंगे ना तो फिर हाथ सारे गंदे हो जाते हैं जब मिर्च भरते हैं हम। तो अभी हमें करना क्या है, जो हमने मसाला तैयार करा है ऐसा, और मिर्च हमने एक साइड चीरा लगा के रख ली थी ना, कट लगा के, तो हम ऐसे फिल कर देंगे इनको अच्छे से मसाले से, और अच्छे से दबा दबा के भरेंगे और ऐसे दबा दबा के रखते चले जाएंगे सारी मिर्चों को।
और आप इसको बना के देखिए, मोस्टली अधिकतर बनता ही है हमारे इधर ये अचार। अब बहुत टेस्टी लगता है खाने में, बनाने का तरीका अलग-अलग हो सकता है सबका, लेकिन टेस्टी बहुत लगता है। और ये मिर्चें अभी मिलेंगी, मार्च तक मिलेंगी, फिर ये पूरे सीज़न नहीं मिलती हैं, इसी सीज़न में मिलती हैं। जिनको पसंद है वो अभी बना के इसे रख सकते हैं। मैं कई बार तो दो-दो किलो मिर्च का बना लेती हूँ, दीदी और के यहाँ भी दे देती हूँ। तो सारी मिर्ची भर गई है मेरी, अब हमें इन्हें रखना है डब्बे में। तो अभी हम डब्बे में रख देते हैं ना। तो अभी जो कट लगाया है ना हमने, मसाला भरा है, वो साइड ऊपर रखते हुए हम इन्हें इसमें रख देंगे। अगर आप ज़्यादा तेल खाना पसंद करते हैं तो आप इन्हें एक एक मिर्ची को तेल में डुबो कर भी रख सकते हैं, तो उससे ये और भी ज़्यादा ख़राब होने के चांसेस के जो होते हैं वो ख़त्म हो जाएंगे बिल्कुल। जब तक तेल में रहता है ना अचार तो ख़राब नहीं होता है। लेकिन मैं बहुत ज़्यादा ऑयल वाला अचार खाना पसंद नहीं करती हूँ, हमारे घर में कोई भी, तो इसलिए मैंने सिंपल इसी तरह रख दिया और ऊपर से मैं इस पर थोड़ा सा ऑयल डाल दूँगी बाद में, ताकि इन पर बाहर की तरफ थोड़ा थोड़ा सा लग जाए। बहुत लोग बिल्कुल फिल कर देते हैं डब्बे को। अब जो ये एक चम्मच मसाला बचा था ये भी मैंने इसी में डाल दिया है। तो हमारा ये अचार लगभग बनकर तैयार हो गया है। और अभी हमारा जो तेल बचा था ना हींग वाला, ये बचा हुआ है मेरे पास, जितना भी बचा है देख सकते हैं आप। चम्मच की मदद से मैं थोड़ा थोड़ा ऐसा चारों तरफ घुमाते हुए मिर्चों पे इसे डाल दूंगी। आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं चाहे तो नहीं भी डाल सकते, आपकी इच्छा है जैसा आप खाना पसंद करते हैं। और आप इसको अगर पूरा भर के रखना चाहते हैं तो हल्का गर्म करके ठंडा कर लीजिए, उसके बाद इसको भर के भी रख सकते हैं, तो आपका अचार कई साल भी ख़राब नहीं होगा ये। तो अभी हम देख लेते हैं हमारा अचार देखो बिल्कुल टनाटन बन के तैयार हो गया है। आप तीन चार दिन बाद इसको खाना शुरू कर सकते हैं। चाहे तो आप इसको धूप में रख सकते हैं, धूप में रख के ये और भी जल्दी बन के तैयार हो जाता है। और आप ज़रूर से एक बार बनाएं और खा के देखें और मुझे बताएं कि आपको ये कैसी लगी मेरी रेसिपी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को।